नमस्कार अदाव सश्रीकाल की याल चाल मैं रोईत कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं ले बोर्ट पर उमीद आप सभी बढ़िया होंगे आज के सेशन की बात करेंगे आज है आपका 23 अगस्त और आज जो भी आट बजे डेली लाइब जोड़ सकते हैं और यह रिकॉर्डड आपके क्लिए डेली क्लास अब सुबह पांच बजे मिला करेंगी तो यह शांदार सेशन आपके लिए स्टार्ट किया गया है और इसमें हम लोग आज के डिसकस करेंगे इनके बारे में अगर आपको डिटेल में बढ़ना है तो सुबह आट बजे आना मत बूलिएगा चलते सीधे स्टार्ट करेंगे तो उससे पहले कि अगर आपको इसका पीडियाफ चाहिए तो ऑलिबोड एससी ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल जोइन करते हैं तो यहां से आपको डेली जो है वो यहां से पीडियाफ और क्लासेस का लिंक जो है वो आपको यहां से मिल जाएगा दोलाईने आपकी स्क्रीन पे हैं कि आखों में नींद बहुत है पर सूना नहीं है यही समय है कुछ करने का इसे कोना नहीं है जुनून होना चाह रहे हैं आप कितना उसको फॉलो कर रहे हैं तो सीधे चलेंगे फर्स्ट कोश्चन की दरभाज का पहला सवाल आपकी स्ट्रेंड पे कुश्चन आप से पूछा गया है स्पीड में आंसर बताएंगे तो जो भारत पेट्रोलियम कॉर्परेशन लिम्टेड में कौन ब्रांड इम्विजडर बनाए गया है यह आप से पूछा गया है आंसर क्या होगा इसका तो राहूल दिर्विड जो है वो इसका सही जवाब हो जाएगा क्या होगा राहूल दिर्विड इसका गरेक्ट आंसर होगा अगला प्रशने है कि भारती विसिस्ट इसके बारे में डेटेल पढ़ने के लिए आपको सुबह 8 बजे मेरे साथ ऑलिबोर्ड स्सी चैनल पर जुड़ना होगा भारती विसिस्ट पैचान प्रादीकरण का अंस कालिक अध्यक्ष किसे चुना गया है पता ही किसको न्यूक्ट किया गया है अंस कालिक अध्यक्ष के रूप में तो आंसर नीलकंट मिश्रा जो है वो इसका सही जवाब होगा क्या हो जाएगा नीलकंट मिश्रा जो है वो इसका गरेक्ट आंसर होगा अगला प्रशने है कि हरित न्याधी करड के अध्यक्ष के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है राश्ची हरित न्याधी करड अध्यक्ष के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है नेशनल ग्रीन ट्रिबनल में तो यहां पर अगर हम करेक्ट आंसर की बात करें तो आंसर क्या होगा और अगला प्रश्ण है फट अफट से आंसर बताएंगे कि किस भारतिय मूल के निता ने सिंगापूर के राजपती चुनाओ के लिए अरहता प्राप्त की है इसके बारे में डेटेल में पढ़ने के लिए मैं आप फिर से बोल रहा हूं कि अगर आप इसके बारे में डेटेल आप्की बात करें आंसर होगा थरमन आशंगू मरतम है मरत अपको याद रखना है तर्मन संगूul कि घरंतमका नाम आपको यहाँ से याद रखना है यह महतवपूड बनेंगा गरतनम का नाम आपको यहां से ध्यान में रखना है ठीक है आगे देखिए उससे पहले मैं आपको बता दूँ एससी छसल टीर टू के लिए परिवर्तन बैच हमारा लाइब है दोजार अगस्त ही आपका स्टार्ट हो रहा है और अभी आप इसमें मैक्सिमम डिसकाउंट लेना चाते है तो रोहित कोड यूज करके आप टेस्स सिरीज मौक कुछ भी जॉइन कर सकते हैं आपको मैक्सिमम डिसकाउंट मिल जाएगा ऐसे हमारा जीके क्रेकर बैच चल रहा है इसको जॉइन कर सकते हैं और जीके के बैच के लिए डिसकाउंट अगर आपको चाहिए एक्स्रा या आप मौक वगेरा में लेना चाहते हैं तो रोहित कोड यूज़ कर सकते हैं सेम आपका CGL के लिए संकल बैच है इसको भी आप सभी जॉइन कर सकते हैं CGL मेंस के लिए और आप घर बैठे हिंदी टाइपिंग का कॉर्स आप कर सकते हैं और कोड यूज़ करना होगा रोहित आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा डिसकाउंट मिल जाएगा नेक्स्ट कोश्चन है कि नेपाल के मुख्य नयदी इसके रूप में किसे नुक्त किया गया है बताएं स्पीड में इसका सही जबाब ठीक है विसोंबर प्रशाद सेट स्रेस्ट अगला है लोगप्रिय गोपिनाथ बोर्दोलोई इंतराश्ची हवाई एड़ा डीजी यात्रा शुरू करने वाला पुर्वत्तर का पहला हवाई एड़ा बनाए एक इस राज में अब यह डीजी यात्रा क्या है इसके बारे में आपको डेटेल में समझना है तो सुबह 8 बजे लाइब आना मत बूलिएगा आंसर की बात करें यहाँ पर यह हवाई डे की बात की गई है और एक्जाम के मॉइंट अब्यू से भी अगर हम एक्चल में देखे तो यह इंपोर्टेंट है आंसर असम इसका सही जवाब होगा अगला प्रश्ण है कि फीफा मैला विशुकब 2023 का खिताब किस देश ने जी पार्क के रूप में वर्ल्ड बुक आफ रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज कराया है तो इसका सही जवाब यहाँ पर क्या हो जाएगा अगर हम इसके करेक्ट आंसर की बात करें बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है बहुत ही जादा महतपूर है अब जानना चाहते हैं कि यह जो पार्क है लार्जेस्ट पार्क है यह कहां परिस्तित है यह भी इंपोर्टेंट बनेगा तो सुबह 8 बजे आपको लाइव जरूर जुड़ना है ठीक है इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो इंद्रा गांदी मेमोरियल टूलिप गार्डन जो है वो इसका सही जवा होगा अगला है कि खगोल विज्ञान और खगोल भौतकी में सोल्वें अंतरास्टियों पोलंपियाड में भारत ने कौन सी रेंक हासिल की है भारत को कौन सी रेंक प्राप्त होई है तो फट अफट से बताएं जी इसके अगर हम सही जवाब की बात करें तो इंडिया का रे कहां किया गया है तो जो 9th edition हुआ है उसका उद्गाटन पर किया गया है यह आपसे पूछा जा रहा है अब इसके सही जवाब की अगर हम बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा अंसर होगा कहां किया गया है वो जो है वो सका रेग मिश्र किस राजिके राज़पाल है के हैं पंजाब के कौन है पंजाब के बनवारी लाल पुरोहित हैं उत्राघंड की बात करें गुर्मीत सिंग है हिमाचल प्रदेश की बात करें सिप्रताब सुकला है तो कल राज मिश्र कहा के राजिस्तान के है इसी प्रकार से वार्शो किस देश की राजदानी है वार्शो वार्सव किस देश की राजधानी है पूलेंड की राजधानी है और what is the rank of India in logistics performance index 2023 हाजी Logistics performance index पूछा गया है बाकी के बारे में अगर जानना है Spain की क्या है Ukraine अंगरी सुबह 8 बजे वाली class में बढ़िया से detail में इसको करेंगे ना current news analysis में शांदार तरीके से What is the rank of India in logistic performance index 2023 तो India का rank क्या है इसमें 38 है टॉप किसने किया है इसमें सिंगापूर ने टॉप किया है सिंगापूर और Finland टॉप में रहे है तो यह आपको ध्यान में रखना है इंडिया का rank क्या है 38 है टोटल कितने country थे 193 countries थे 193 countries थे चीक है next देखिए रावत भाटा परमाणू उर्जा सायंत्र कहां पर रिस्तित है तो इसके correct answer की अगर हम बात करें रजस्थान इसका सही जवाब होगा रावत भाटा पूछा क्या है कहां पर है तो रजस्थान में है और वीर सुरेंद्र साही एरपोर्ट कहां पर है कि सुबह 8 बजे मेरे साथ में लाइव जुड़ेंगे ना तो वह पर आपको डेटेल में बढ़ाऊंगा आप सारी चीज़ें और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि सुबह 8 बजे जो है वह आप लाइव जुड़ रहे हैं मेरे साथ ठीक है चलिए तैंक्यू सो मच जैहिंद आप सब भी अपना ध्यान रखिएगा मिलते हैं सुबह 8 बजे तब तक के लिए नमस्कार आसते रहें मुस्कुराते रहें